हेलो, आज हम बात करेंगे International Relations के Important Theorist के बारे में और मैं हूं Raj Kamal. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हैं थ्यूसिडाइड्स। थ्यूसिडाइड्स classical Realism के बहुत ही महान theorist कहे जाते हैं और ये ग्रीस से ताल्लुक़ रखते थे, ग्रीस जिसको हम ग्रीक भी कहते हैं। और इन्होंने बहुत ही फेमस एक बुक लिखा जिसको हम कहते हैं हिस्ट्री ऑफ पेलोपोनेशियन वॉर। और इन, इनके बुक पर एक फ़िल्म भी बन चुका है जिसे हॉलीवुड में एक फ़िल्म भी बन चुका है जिसे हम कहते हैं the war that never ends. So second हम फिलोसफर के बारे में बात करते हैं और theorist के बारे में, तो उनका नाम है निकोलो मैकियावेली। तो निकोलो मैकियावेली एक डिप्लोमेट थे फ्लोरेंस में। फ्लोरेंस इटली का एक शहर है। उस समय जब ये डिप्लोमेट थे तो रिपब्लिक ऑफ फ्लोरेंस के थे, क्योंकि फ्लोरेंस एक सिटी स्टेट्स था। तो इन्होंने दो फेमस बुक लिखा जो बहुत ही एग्ज़ाम में पूछता है, जैसे J N U entrance exam में बहुत बार पूछा और U G C NET J R F international relations में भी बहुत बार पूछा है, the Prince के बारे में और the discourses on levy के बारे में। सो, अब हम बात करते हैं थॉमस होब्स के बारे में। तो थॉमस होब्स एक इंग्लिश फिलोसफर थे, मीन्स वो इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखते थे और इन्होंने एक फेमस बुक लिखा Leviathan. Leviathan world famous book है थॉमस हॉब्स का। सो, अब हम बात करेंगे ई एच कार के बारे में। तो E H Carr, E H Carr post world war period के हिस्टोरियन थे। इन्होंने बताया कि आखिर में वर्ल्ड वार हुआ क्यों, वर्ल्ड वार फर्स्ट आखिर में क्यों हुआ। इन्होंने रियलिस्ट अप्रोच के माध्यम से बताया कि वर्ल्ड वार फर्स्ट क्यों हैपेंड हुआ। सो, ये आइडियलिज्म के क्रिटिक थे। जैसे आइडियलिज्म के सबसे पहले वुड्रो विल्सन ने दिया कि आदर्शवाद, पूरी दुनिया में आदर्शवाद होना चाहिए, तो ये आदर्शवाद के कटु आलोचक थे, तो इनको क्रिटिक ऑफ आइडियलिज्म भी कहा जाता है। और इन्होंने, इन्होंने एक फेमस बुक लिखा जिसे हम ट्वेंटी इयर्स क्राइसिस के बारे में भी जानते हैं और ये फेमस बुक है जो हर एग्ज़ाम में पूछता है। तो अगर आपको ई एच कार के बारे में अगर एग्ज़ाम में कुछ लगाना हो तो आप ये तीन चीज़ों के बारे में पता कर सकते हैं। अगर आपको ये तीन चीज़ों के बारे में कहीं भी दिखे तो आप वहाँ पर टिक कर सकते हैं, जैसे कि post world war first historian and critic of idealism and twenty years crisis. So अब हम बात करते हैं Hans J Morgenthau के बारे में। तो Hans J Morgenthau को फादर ऑफ International Relations भी कहा जाता है। एंड Hans J Morgenthau ने six principles of political realism भी दिया था। जैसे इन्होंने एक बुक लिखा है world famous book Politics Among Nations. तो Politics Among Nations जो 1948 में पब्लिश हुआ था, लेकिन इसका सेकंड एडिशन 1952 में आया, तो उसमें इन्होंने एक चैप्टर जोड़ा six principles of political realism. तो six principles of political realism एक बहुत ही माइलस्टोन चैप्टर है realism approach in international relations में। सो हम हंस, Hans J Morgenthau को अगर तीन पॉइंट से समझ सकते हैं, इनको फादर ऑफ International Relations भी कहा जाता है और six principles of political realism भी इन्होंने दिया, और Politics Among Nations जो एक माइलस्टोन बुक कही जाती है उसके भी राइटर यही हैं। सो, अब हम बात करते हैं Kenneth Waltz के बारे में। तो Kenneth Waltz को फादर ऑफ Neo Realism भी कहा जाता है। इन्होंने इन्होंने Realism के नए स्टेप, इन्होंने Realism में एक नया स्टेप खुद से लिखा और नियो जिसे हम Neo Realism कहते हैं। इन्होंने एक बहुत ही फेमस बुक लिखा, उसी से Neo Realism की शुरुआत होती है। तो 1979 में एक बुक छपता है जिसे हम थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स कहते हैं। इसी से Neo Realism का शुरुआत होता है। सो अब हम बात करते हैं जॉन जे मियरसाइमर के बारे में। तो जॉन जे मियरसाइमर एक ऑफेंसिव Realism के प्रणेता कहे जाते हैं। ऑफेंसिव Realism क्या होता है ये मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। सो, इन्होंने एक फेमस बुक लिखा the tragedy of great power politics. इसलिए अगर आपको कहीं भी अगर ये दो पॉइंट्स दिखे तो आप जॉन जे मियरसाइमर पर ही टिक लगाइएगा, जो एक ऑफेंसिव Realism और the tragedy of great power politics. So अब हम बात करते हैं हेडली बुल के बारे में। हेडली बुल जो ये भी Realism से ही ताल्लुक़ रखते हैं, Realism approach in international relations. तो ये इंग्लिश स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं। इंग्लिश स्कूल ऑफ आईआर को हम लिबरल Realism भी कहते हैं, लिबरल Realism. सो इन्होंने एक बहुत ही फेमस वर्ल्ड फेमस बुक लिखा जो 1977 में पब्लिश हुआ, जिसे द अनार्किकल सोसाइटी कहते हैं। तो आपको कहीं भी द अनार्किकल सोसाइटी या इंग्लिश स्कूल ऑफ आईआर आए तो वहाँ पर आप हेडली बुल को इंक्लूड ज़रूर कीजिएगा। और और द अनार्किकल सोसाइटी के तो वो राइटर हैं ही। सो, अब हम बात करते हैं Realism के बारे में। आप उस समय से मेरे मुंह से Realism Realism के बारे में सुन रहे हैं, Neo Realism, classical Realism के बारे में। सो Realism का मतलब होता है यथार्थवाद। रियल रियलिस्ट जो theorist होते हैं वो किसी भी घटना को एकदम रियल पॉलिटिक के रूप में देखते हैं। रियल पॉलिटिक एक फ्रेंच वर्ड है। सो इसमें जो जो भी घटना घटी है उसे वो उसी तरह देखते हैं जैसे वो घटी है। आ, ये बिल्कुल भी उसमें मिर्च मसाला नहीं लगाते, बिल्कुल भी उसमें अपना दिमाग नहीं लगाते हैं। वो सिर्फ घटना क्यों घटी है, कैसे घटी है, उसके पीछे कारण क्या जिम्मेदार है, सिर्फ यही वो देखते हैं। इसलिए हम Realism इनको कहते हैं, एकदम यथार्थवाद, जो सच है वो बताना, रियलिटी को इन ये शो करते हैं। सो Realism दो पार्ट में डिवाइड है। पहला पार्ट को कहते हैं classical realism and second part को कहते हैं Neo Realism. सो अब हम बात करते हैं कि classical Realism किसे कहते हैं। तो classical Realism मेनली फोकस करता है ह्यूमन नेचर के बारे में, मानव प्रकृति के बारे में मेनली फोकस करता है। और Neo Realism है वो मेनली फोकस करता है एनार्की के बारे में, मीन्स अराजकता के बारे में। सो, अब हम बात करते हैं कि ह्यूमन नेचर क्या होता है, ह्यूमन नेचर का मतलब क्या होता है। तो ह्यूमन नेचर का मतलब हुआ सेल्फिश, ह्यूमन नेचर सेल्फिश होता है, वो खुद के बारे में हरदम सोचता है, वो कभी नहीं सोचता है कि दूसरे आदमी डेवलपमेंट हो, दूसरा का डेवलपमेंट हो, वो सबसे पहले खुद का डेवलपमेंट चाहता है। सो, वो पहला खुद का इंटरेस्ट देखता है, इसलिए सेल्फ इंटरेस्ट ह्यूमन नेचर में इंक्लूड होता है सेल्फ इंटरेस्ट। और वो क्रूएल होता है, वो नहीं चाहता है कि उसकी इंटरेस्ट का हानि हो और दूसरे के इंटरेस्ट का पॉजिटिव हो, दूसरे का इंटरेस्ट आगे बढ़े, तो क्रूएलिटी अपनाता है। और वो बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक भी होता है, वो वो बहुत ज़्यादा ईगो माइंडेड भी होता है, वो वो स्वाभिमानी होता है, वो कभी नहीं चाहता है कि मेरे इंटरेस्ट का कोई हानि हो या मेरे बारे में कोई गलत बोले। तो ये तो जो जो लोग होता है classical Realism के, वो फोकस करता है ह्यूमन नेचर, वो बताता है कि पूरी दुनिया में लड़ाई होती है वो ह्यूमन नेचर के चलते होती है, क्योंकि क्योंकि जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो सेल्फिश होते हैं, जो जो एक कंट्री होता है वो एक सेल्फ इंटरेस्ट देखता है, वो कुछ भी होता है तो सेल्फ इंटरेस्ट देखता है। एक कंट्री क्या होता है वो कभी नहीं चाहता है कि अपोजिशन उससे आगे निकले, वो एकदम क्रुएलिटी होता है। और एक कंट्री का में एक इगोइस्टिक भावना भी होती है। सो अब हम बात करेंगे एनार्की के बारे में। एनार्की का मतलब हुआ नो सेंट्रल गवर्नमेंट, यानी कोई केंद्रीय सरकार ना होना पूरी दुनिया के लेवल पर। जैसे कि ये इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि तीन पॉइंट्स है। स्टेटिज्म, स्टेटिज्म यानी होते हैं राज्यवाद। कोई भी देश होती है वो अपने देश को आगे बढ़ावा देती है, ये राज्यवाद को बढ़ावा देती है। इससे क्या फैलता है? इससे एक नो सेंट्रल गवर्नमेंट फैलता है, इससे वो सॉवरेनिटी फैलता है, वो एक संप्रभु बनती है, वो वो अपने स्टेट के लिए बराबर ही दूसरे स्टेट को मानती है। उसके बाद हम देखेंगे सर्वाइवल। कोई भी स्टेट होती है वो उत्तरजीविता के लिए ही होती है, वो हरदम चाहते हैं कि मेरे स्टेट पर कोई अटैक नहीं हो, मेरे स्टेट हमेशा एक सर्वाइवल मोड में रहे, मेरा स्टेट हमेशा आगे बढ़े। और वो एक किसी पर भरोसा नहीं करती हैं तो वो एक सेल्फ हेल्प अप्रोच अपनाती है, मीन्स स्वयं सहायता, वो किसी पर भरोसा नहीं करते हैं। तो एक स्वयं से चाहते हैं कि मोस्टली चीज़ हमारे देश में जो प्रोडक्शन हो वो सब चीज़ हम ही करें। तो स्टेटिज्म, सर्वाइवल और सेल्फ हेल्प अगर कहीं भी है तो आप एनार्की का मतलब समझिएगा, मतलब इस कोई दुनिया में सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है। इसीलिए जो इसीलिए जो नियो रियलिस्ट लोग हैं उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया में लड़ाई ह्यूमन नेचर के चलते ही नहीं होता है बल्कि एनार्की के चलते भी होता है, क्योंकि वर्ल्ड सिस्टम में, वर्ल्ड लेवल में कोई सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है। सो, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So thanks for watching and share and subscribe my channel. So आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। So thank.